आप सभी का स्वागत है हमारे इस नए अपिसोड में आईए आज हम सभी मसूर के दाल के फायदों के बारे में जानते हैं मसूर की दाल प्रकृति इसकी गर्म होती है शूश्क रक्त बढ़ाने वाली और रक्त को गाढ़ा करने वाली है मसूर की दाल इसे पचने में अधिक समय लगता है गरिश्ट होती है ये इसकी दाल खाने से दस्त बहुमूत्र प्रदर और कबज में लाफ होता है इसकी दाल घी से छोंक लगा कर तल कर खाने से नेत्रों को शक्ति मिलती है मसूर के आटे का चुर्मा मलीदा बना कर खाने से प्रदर हर प्रकार के रक्त स्त्राव में लाफदायक है मसूर की दाल एवं मूंग की दाल के गुण समान होते हैं मूंग के बदले मसूर का प्रयोग कर सकते हैं आप इसमें प्रोटीन की मातरा नित्य 50 ग्राम प्रोटीन लेना अच्छे स्वास्त के लिए जरूरी है मसूर की दाल के एक कप में 18 ग्राम प्रोटीन मिलता है पेट के रोग पेट की पाचन क्रिया से संबंधित हर प्रकार के रोगों में मसूर की दाल खाना लाफदायक है मसूर के आटे की पुल्टिस लगाने से फोड़े शिग्र फूट कर मवाद सुख जाता है यानि कि घाव ठीक हो जाता है मंजन मसूर की राख मंजन में लाफदायक है इस राख में अन्य चीजें उनके गुनों को देखते हुए आप मिला सकते हैं किल मुहासे और धब्बों से अगर आप परिशान हैं तो मसूर के दाल इतने पानी में भिंगोएं कि वह भिंग कर उस पानी को सोख ले फिर उसे पीस कर दूध में मिलाकर सुबह शाम दो बार चेहरे पर लगाएं मलें रात को सोते समय जाय फल और काली मिर्च दोनों कच्चे दूध में पीस कर चेहरे पर लगाएं आपको लाव होगा किल मुहासे गायब हो जाएंगे चेहरे के दाग धब्बे तरबूज के बीज की मिंगी पंसारी के यहाँ जो की उपलब्ध होती है आप ला सकते हैं उसके यहाँ से और मसूर की दाल बराबर मातरा में दूध डाल कर पीस लीजिए और चेहरे पर रात को इसका लेप लगा लीजिए चेचक हो दाग हो गहरे गड़े सब साफ हो जाएंगे लंबे समय तक इसका प्रियोग करें क्योंकि जितने भी आयुर्वेदिक और शधियां होती है वो अपना पूनता काम करने में या आसर दिखाने में वक्त लेती हैं लेकिन रोग को समूल रूप से नश्ट करती हैं जड़ से समाप्त करती हैं चार चमच मसूर की दाल दो घंटे भीगोले और बरगद के पेंड की कूमल नई नई चार पतियां दोनों को बारीक पीश कर चेहरे पर लेप करें तिन घंटे बाद चेहरा धोएं चेहरे के धब्बे जाईयां ठीक हो जाएंगे इस प्रयोग को आपको दो सब्ताह तक लगातार करना है मसूर की भिंगी हुई दाल पर निम्बू नी चोड़कर पीश कर चेहरे पर लेप करने से चेहरे की जाईयां मिट जाती हैं और चेहरा खिला खिला दिखता है खुनी बवा सीर हो तो प्राता के भोजन के समय मसूर की दाल खाने और एक गिलास खटी छाँच पीने से लाब होता है पैरों की जलन मसूर की दाल का आटा पीश कर पानी में घोल कर उबालने फिर ठंड़ा होने पर चार बार रोजाना पैरों पर लेप करें पैरों की जलन में लाब होगा तो यी था ही आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए मसूर के दाल से रिलेटेड अगली बार हम आप सभी से चुड़ेंगे कुछ एक और महत्तुपूर जानकारियों को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार